नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने YouTube channel daily GK quiz में। दोस्तों आज जीके टेस्ट सीरीज को आगे बढ़ाते हुए हम लोग बात करेंगे सेट 55 की। अगर दोस्तों आप किसी भी Competitive Exams की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है। पूरे ध्यान से देखा कीजिए वीडियो को, वीडियो से आपका स्टैटिक जीके बहुत ही मजबूत होता है। और दोस्तों आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियो को नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए आपका ज़्यादा समय ना लेते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, विशाल स्नानागार यानी ग्रेट बाथ कहाँ मिला है? Where was the huge bath found? Great bath मिला है मोहनजोदड़ो में। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी की सभ्यता के लोग किसकी पूजा करते थे? Whom who did the people of the Indus Valley civilization worship? तो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग पूजा करते थे पशुपति की। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, भारत की सबसे बड़ी वुल्लर झील किस राज्य में स्थित है? In which state is India largest Wular lake located? Wular झील जो भारत की सबसे बड़ी झील है वो जम्मू कश्मीर में स्थित है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, कथकली किस राज्य का प्रमुख शास्त्रीय नृत्य है? Kathakali is the main classical dance of which state? तो कथकली जो है वो केरल राज्य का प्रमुख शास्त्रीय नृत्य है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, सरकार में हर वयस्क नागरिक का एक मत होना चाहिए तथा हर मत का एक समान मूल्य होना चाहिए, तो वो होता है लोकतांत्रिक व्यवस्था में। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस देश के पास प्रलेखित संविधान नहीं है? Which of the following countries does not have a documented constitution? तो वो देश है ब्रिटेन। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, संविधान की संकल्पना का उद्भव सर्वप्रथम निम्नलिखित में से किस देश में हुआ? The concept of constitution first emerge in which of the following countries? संविधान की संकल्पना का उद्भव सर्वप्रथम ब्रिटेन में हुआ था। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, जालियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? When did the Jallianwala Bagh massacre take place? तो जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था 13 अप्रैल 1919 को। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, किस शहर में चार मीनार स्थित है? In which city is Charminar located? Charminar Hyderabad में स्थित है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, किस राज्य में सोमनाथ मंदिर स्थित है? In which state are Somnath temples located? Somnath मंदिर गुजरात में स्थित है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, लीवर किससे भरपूर, किसका भरपूर स्रोत है? Liver is a rich source of, liver जो है प्रोटीन का भरपूर स्रोत है।
चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल किसकी कोशिकाओं से स्रावित होता है? Hydrochloric acid is secreted by whose cells? तो वो पेट की कोशिकाओं से स्रावित होता है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, न्यूरॉन क्या होता है? What is a neuron? तो न्यूरॉन जो है तंत्रिका तंत्र की आधारभूत इकाई होता है, basic unit of nervous system. चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, सिग्मा रूपी बृहदांत्र किसका भाग है? सिग्मा रूपी colon is a part of, तो सिग्मा रूपी बृहदांत बड़ी आंत का एक भाग है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा दोनों बहिःस्रावी ग्रंथि और अंतःस्रावी ग्रंथि के रूप में व्यवहार नहीं करता? Which of the following does not behaves as both an exocrine gland and endocrine gland? तो वो जो पीयूष ग्रंथि है वो दोनों के रूप में व्यवहार नहीं करता है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, सबसे बड़ा श्वेत रुधिराणु है। Which is the largest white blood cells? तो सबसे बड़ा श्वेत रुधिराणु है एक केंद्रकाणु यानी मोनोसाइट। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से मानव शरीर का वह कौन सा अंग है जो उसमें जल के संतुलन के लिए उत्तरदायी है? Which of the following is the part of the human body which is responsible for the balance of water in it? तो वो होते हैं हमारे गुर्दे। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, दुग्धजनक हार्मोन का स्राव कहाँ होता है? Where is the secretion of milk hormone? तो दुग्धजनक हार्मोन का स्राव होता है पीयूष ग्लैंड में। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, पुरानी और नष्ट प्रायः लाल रक्त कणिकाएं कहाँ नष्ट हो जाती हैं? Old and endangered where do red blood cells get destroyed? तो पुरानी और नष्ट प्रायः लाल रक्त कणिकाएं प्रायः नष्ट हो जाती हैं प्लीहा में। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, मानव शरीर की कौन सी ग्रंथि पीयूष ग्रंथि से हार्मोनों के रिसाव को नियंत्रित करती है? Which gland of the human body controls the release of hormones from the pituitary gland? तो हाइपोथैलेमस ग्रंथि जो है वो मानव शरीर की ऐसी ग्रंथि है जो पीयूष ग्रंथि से हार्मोन के रिसाव को नियंत्रित करती है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, मेरा संघर्ष नामक प्रसिद्ध पुस्तक के लेखक कौन है? Who is the author of the famous book Mera Sangharsh? मेरा संघर्ष नामक प्रसिद्ध पुस्तक के लेखक है हिटलर।
चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, लेजेंड ऑफ ऑनर किस देश का सर्वोच्च सम्मान है? Legion of honour is the highest honour of which country? Legion of honour जो है वो फ्रांस देश का सर्वोच्च सम्मान है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, मेगास्थनीज यूनानी यात्री किसके शासनकाल में भारत आया था? Megasthenes Greek traveller came to India during whose reign? तो मेगास्थनीज जो यूनानी यात्री था वो चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में भारत आया था। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, किस ग्रह को पृथ्वी की बहन कहा जाता है? Which planet goes to earth sister? तो पृथ्वी की बहन कहा जाता है शुक्र को। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, हॉकी की टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? How many players are there in a hockey team? तो हॉकी के खेल में एक टीम में ग्यारह खिलाड़ी होते हैं। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, लाख बख्श की उपाधि किस शासक को दी गई थी? The title of Lakh Bakhsh was given to which ruler? Lakh Bakhsh की उपाधि कुतुबुद्दीन ऐबक को दी गई थी। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से वह दिल्ली का सुल्तान कौन था जिसकी मृत्यु पोलो खेलते हुए हुई थी? Who among the following was the Sultan of Delhi who died playing polo? तो वो सुल्तान था कुतुबुद्दीन ऐबक। जब वो पोलो खेल रहा था तो वो घोड़े से गिर गया था और उसकी मृत्यु हो गई थी। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, उत्तरी भारत की प्रथम मुस्लिम महिला शासक थी। Who was the first Muslim female ruler of northern India? तो उत्तरी भारत की प्रथम मुस्लिम महिला शासक थी रजिया सुल्तान। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, मोहम्मद गोरी विजित प्रदेशों की देखभाल के लिए निम्नलिखित में से किस विश्वसनीय जनरल को छोड़कर गया था? Mohammad Ghori left which of the following trusted generals to look after the conquered territories? Mohammad Ghori जो विजित प्रदेशों की देखभाल के लिए छोड़कर गया था तो कुतुबुद्दीन ऐबक को छोड़कर गया था। और आज का अंतिम प्रश्न जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है वो है, दिल्ली सल्तनत का राज्यकाल कब समाप्त हुआ? When did the reign of Delhi Sultanate end? Option A है चौदह सौ अंठानवे, ऑप्शन बी है पंद्रह सौ छब्बीस, ऑप्शन सी है पंद्रह सौ पैंसठ और ऑप्शन डी है सोलह सौ ईस्वी। आशा करते हैं दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो like, comment, share and subscribe करना ना भूलें। Thank you.